कर चले हम फिदा जानो तन सातियो अब तुम्हारे हवाले बतन सातियो बचो ये कोई आज़ादी का बाक्य नहीं है आज भी चरितार्थ हो रहा है आज भी हमारे देश के सपूत बॉर्डर पर खड़े हो करके सीमा पर खड़े हो करके देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आंगती देशा जो जज़वा उनमें है वो विश्व की किसी भी सेना बनेगा इसलिए ऐसे बच्चे जो देश के लिए कुछ करना चाहते हैं बहतर करना चाहते हैं उनके जज़वे को हम एक नया रूप देने की त्यारी में लगे हैं और उनको उस लाइक बनाने की त्यारी में भी लगे हैं ताकि ये बच्चे जो देश के लिए कुछ करना चाहते हैं सीमा की सुरक्षा करना चाहते हैं ऐसे बच्चों के लिए हैं एन्डिये का एक्जाम अगनी वीर का एक्जाम आप लोग जानते हैं कि एन्डिये तीन सितंबर को होने वाला है और उसके लिए हम पूरीद सिद्दक के साथ जोटे है हमारी सारी फेकल्टीज हैर मैथेमेटिक्स मैस रिजनिंग फिजीक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश सारे टीचर्स अपना हंड्रेट परसेंट दे रहे टेस्स सीरीज चल रही है रेगुलर टेस्ट हो रहे है डेली टेस्ट हो रहे है इसलिए ऐसे बच्चे जो ट्वेल्ट पास आउट है अभी भी कुछ दिगड़ा नहीं है अभी भी आप जादोस डिफेंस एकेडमी आईए यहां आज भी हम कली से एक नया बैच लाँच करने जा रहे है जिसमें हम 3 सितंबर तक के लिए बच्चों को त्यार करेंगे 6-6 घंटे के बैच लगा करके डेली टेस्ट चल रहा है आप जोइन किजिए और 3 सितंबर हो सकता है कि आपका जीवनी बदन दे और आप डिरेक्ट लेटनेंट हो जाए इसलिए अभी भी आप आकर के जोइन कर सकते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि NDA में अब दर डिफेंस अबिसिज में एज लिमिट वो बहुत कब साड़े उमनी साल तक ही आप दे सकते हैं ओम साड़े अठारत तक ही भर सकते हैं इसलिए अभी भी टाइम है अभी भी समय हैं और NDA UPSC लेविल का एक्जाम हैं असी मजाक नहीं मेरे इतने बड़ोड़े टीचर हैं क्योंकि उसमें कई बच्चे के वाल मेत पढ़ लेते हैं और NDA हो जाएगा अरे बिटे एकेडमिक मैथ और कॉंक्टेटिव मैथ में बहुत अंतर है और NDA का मैथ और अलग है उसकी अप्रोच अलग है बिटे UPSC कंडेक्ट कराती है यह साधाना नहीं है कहीं भी बैठके हो जाएगा फिर दूसरा पेपर GS, Parent Affairs, UPSC ले बिलकाता है Physics, Chemistry है English सारी चीज़ है बड़िद कि यह बल गड़ित ही नहीं है गड़ित को तो हवा बना लेते हैं आप लोग Second paper ज़्यादा important है जिसमें GS भी है Physics भी, Chemistry भी English भी, Parent Affairs GS के साथ इतना सारा है और जब तक बड़िद सबको ही निकलेगा और मैं जो record result देता हूँ इतने अच्छे result देता हूँ उसका किवल एक ही reason है बटे कि यहाँ सभी को equal पड़ाते है पूरा एक आपका जो package type आपको जो मिलता है उसमें Maths भी टीचर पड़ा रहा है Physics वाला अलग, Chemistry वाला अलग सब expert अनुवाभी टीचर आपके साथ पूरी तरह से जुटते है और यही करने के चाहिए कोई भी छेत्रो UPSC, PSE या defense या कोई भी result भरबर के आते है तो पेटे अभी defense में आप आईए, join कीजिए PSE series join कीजिए और बेटे 3 सितंबर जाना नहीं चाहिए हलांकि 3 सितंबर के बाद अगला जो अटेंट आएगा मार्च का तब तक तो हम आपको बहुत अच्छे से त्यार कर देंगे इतना बड़िया त्यार कर देंगे कि आपका man's रुकना नहीं चाहिए हमारी तरफ से हम 100% देंगे बाकि अगर आप अगनी वीर के तहद Navy Air Force में आ रहे है तो बटे, Navy Air Force का आप जो अगनी वीर का paper है वो इतना easy नहीं है तो लोगोंने सोच लिए है कि सर अले ये अपने paper देखा हुगा SSC लेविल का पूरी क्यारी करना पड़ेगी उसमें अगर आप अगनी वीर में जाते हैं Navy Air Force में जाते हैं तो आपको SSC लेविल की complete क्यारी करना पड़ेगी GS, सारे चीजे math, reasoning, English, sub और बटे जब तक एक छट के नीचे एक approach से आप नहीं पड़ेंगे तब तक बटे selection नहीं होगा इसलिए selection हमिसा नहीं बच्चों का होता है तो एक approach से पड़ते हैं एक जगे चाहँ हो UPSC हो, PSC हो, SI हो, SSC हो कि बिखराओ math इदर पढ़ लिया, चलो GS इदर पढ़ लिया, इसे बटे कभी selection नहीं होते है क्योंकि इसके लिए एक approach की जरूरत है हर exam की अपनी अलग approach में एक ही बात कहता हूँ इसलिए उस approach से पढ़ोगे तो सही जगे पहुँचोगे, बरना भटकते हुए पहुँचोगे वो सकता, एज निकल लिया attempt खतम हो जाए इसलिए अपनी दीर के लिए जोइन कीजिए SSC के batch के साथ पढ़िए और दूसरा NDA separate batch आपके लिए कल से ही start हो रहा है उसमें आप आईए और जोइन कीजिए और आप जानते हैं कि result तो मैं जबर्जस देते हूँ इसलिए बच्चोव अब बिल्कुल भी देर ना करें अगर defense में जाना है समय बिल्कुल नहीं है अब बिल्कुल एक कदम बढ़ाने का समय आ गया है बढ़ाएए आप एक कदम बढ़ाएए दो कदम में चलूँगा आनन जादोन का आप से commitment आईए और कल से join केजिए defense, जादोन defense सांधारागाज दनेबाद